अभी इसमें ब्रेकआउट दिखाई दे रहा है। ब्रेकआउट कहाँ है? ये देखिए, ये एक ब्रेकआउट है। ये 365 का एक रेंज था, 365 का एक रेजिस्टेंस था। ये रेजिस्टेंस को इसने क्रॉस कर दिया और 369 में इसका क्लोजिंग दे चुका है। मैं आपको बताना क्या चाहता हूँ, मैं आपको बताना चाहता हूँ ये 365 के ऊपर बंद हुआ है, ये 365 के ऊपर बंद हुआ है, इसका मतलब ये ब्रेकआउट हो चुका है। अगर ये कल 365 को ये रिस्पेक्ट करता है और ऊपर की तरफ निकलता है तो इसमें बहुत ज़्यादा तेज़ी आ जाएगा और आपका टारगेट होना चाहिए 380, याद रखना 380। और स्टॉप लॉस कहाँ पर होना चाहिए वो मैं आपको बताता हूँ। स्टॉप लॉस ट्रेड करने के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। देखिए पहले मैं बताना चाहता हूँ ये क्या किया है। ये देखिए, ये जो ये रेजिस्टेंस बनाया था ये 365 का, पहले इसमें क्रॉस नहीं कर पाया, एक बार रिट्रेसमेंट आया, ये धीरे धीरे पहुंचा, फिर से एक रिट्रेसमेंट आया और इसमें देखिए ये बहुत ही अच्छा तेज़ी आ चुका है और ये ऊपर की तरफ क्रॉस कर चुका है। ये 365 का लेवल को ये क्रॉस करके ऊपर की तरफ क्लोजिंग दिया है। इसके लिए मैं बता रहा हूँ कल के दिन, कल के दिन 365 को अगर ये रेस्पेक्ट करता है, यानी अगर ये रेस्पेक्ट करता है तो ही ऊपर तक जाएगा। अगर ये इसमें ब्रेक ब्रेकफॉल आ जाता है यानी फॉल्स ब्रेकआउट हो जाता है तो इसमें तेज़ी नहीं आएगा। लेकिन इसके चांसेस क्या है? चांसेस है इसमें तेज़ी आएगा। क्यों आएगा? देखिए मैं हमेशा बताता हूँ, कोई भी शेयर अगर रेजिस्टेंस को नीचे से ब्रेकआउट करके ऊपर की तरफ क्लोजिंग देता है तो उसमें बहुत ही ज़्यादा तेज़ी आ जाता है और इसमें भी तेज़ी आ जाएगा। और आपका जो टारगेट होना चाहिए वो 380 के पास होना चाहिए और आपका जो स्टॉप लॉस होना चाहिए वो याद रखना, स्टॉप लॉस होना चाहिए 355, 355 के नीचे, याद रखना 355 के नीचे, 355 के नीचे क्यों? देखिए 355 ये वाला लेवल है, ये वाला एक रेजिस्टेंस है, ये सपोर्ट बनकर काम करेगा। ये पहले रेजिस्टेंस हुआ करता था, ये सपोर्ट बनकर काम करेगा। 365 के जस्ट नीचे एक अच्छा सा सपोर्ट मुझे दिखाई दे रहा है जिससे आपको बहुत ही कम स्टॉप लॉस लगेगा और ऊपर की तरफ अगर ये निकलता है तो आपका बहुत ही अच्छा प्रॉफिट होगा। देखिए 365 को अगर ये रिस्पेक्ट करता है, 365 के आसपास आप खरीदते हो और 355 का अगर आप स्टॉप लॉस रखते हो तो बहुत ही मिनिमम स्टॉप लॉस है। और ऊपर की तरफ रेंज कितना दिखाई रहा हूँ, 380 का रेंज दिखाई दे रहा है। तो इसमें ट्रेड करने के लिए हमेशा याद रखना 365 को रिस्पेक्ट करना पड़ेगा, नहीं तो ट्रेड मत करना। और एक चीज़ मैं दिखा देता हूँ, एमएससीडी दिखा देता हूँ। देखिए ये एक बुलिश क्रॉसओवर होने वाला है। अगर ये बुलिश क्रॉसओवर हो जाता है तो 380 का जो हम लोग का टारगेट है ये अचीव हो जाएगा और आराम से ऊपर की तरफ निकल जाएगा। याद रखना टारगेट जो रखना है वो 380 रखना है, आप इससे ऊपर मत रखिए टारगेट, 380 का टारगेट ही रखना बहुत ही सेफ टारगेट होने वाला है, क्योंकि इसके ऊपर अगर रखेंगे तो बहुत ही ज़्यादा रिस्की हो जाएगा। ये बुलिश क्रॉसओवर इसको 380 तक लेकर जाने में बहुत ही अच्छे से मदद करेगा, ये ऊपर की तरफ निकलने वाला है। और मैं आपको आरएसआई बता देता हूँ, आरएसआई देखिए ये ओवरबॉट जोन की तरफ जा रहा है, इसलिए बता रहा हूँ स्टॉप लॉस लेकर ही ट्रेड करना, स्टॉप लॉस के बिना ट्रेड मत करना। वॉल्यूम मैं दिखाना चाहता हूँ, वॉल्यूम बहुत ही अच्छा है। वॉल्यूम देखेंगे अगर आप, देखिए वॉल्यूम के साथ ये ब्रेकआउट हुआ, ये तीनों चीज़ काम किया है। फर्स्ट है रेजिस्टेंस के नीचे से ये ब्रेकआउट किया है, सेकंड है रेजिस्टेंस के ऊपर ये क्लोजिंग दिया है और थर्ड है वॉल्यूम बहुत ही ज़्यादा है। ये तीनों चीज़ एक साथ प्रेडिक्ट करता है ये ऊपर की तरफ जाने वाला है और 380 का टारगेट ये अचीव करने वाला है। याद रखना ये सब छोटा छोटा वीडियो मैं बनाते रहता हूँ। अगर वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा है तो बेल आइकन बजा कर रखो, बेल आइकन बजाकर ऑल दबा कर रखो, नहीं तो नोटिफिकेशन नहीं मिलेंगे। और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके रखो और इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें।